तो आज का वचन मैं आपके सामने बांटने जा रहा हूं। प्रेज द लॉर्ड। प्रार्थना के बाद हमारे मन में संदेह क्यों आता है? आज का विषय है कि प्रार्थना में जब आप मांगते हैं तो हमारे मन में संदेह क्यों आता है? बहुत से लोग हैं यहाँ पर, मेरे ख्याल करीब तभी सभी होंगे जिनके मन में संदेह आता है। क्यों संदेह आता है? तीन पॉइंट्स हैं, तीन वजह से, तीन कारणों की वजह से आपके मन में संदेह होता है। पहला कि आपका रिश्ता परमेश्वर से मजबूत नहीं है। हालेलुया। आपका जो रिश्ता है वो अगर परमेश्वर से मजबूत नहीं है तो आपको संदेह आएगा। दूसरा, अगर आप चाल के खरे नहीं हैं तो आपको संदेह आएगा। तीसरा, अगर आप सिर्फ यीशु मसीह में चिन्ह और चमत्कार ही देखने के लिए आए हैं तो आपको संदेह आएगा, क्योंकि आप प्रभु को जानते नहीं। लेकिन अगर आप प्रभु को जानते हैं मेरे भाई मेरी बहन, अगर आपका संबंध अच्छा है, आप जो मांगेंगे परमेश्वर आपको देगा। मैं सच कह रहा हूं। मरकुस ग्यारह का चौबीस क्या कहता है मेरे भैया, दिखाइए, पढ़िए मेरी बहन। मरकुस ग्यारह का चौबीस वो वचन है जो हमारे विश्वास को और मजबूत करता है। मरकुस ग्यारह का चौबीस हमें बताता है कि एक मसीह को किस तरीके से जीवन को जीना है। हमारा मसीहत का जीवन क्या है? विश्वास से विश्वास की ओर है। हम जब मसीह में आए तो हमें परमेश्वर ने क्या दिया? विश्वास। हमने विश्वास किया और परमेश्वर के आशीष को पाया, उद्धार को पाया। तो हमें अपने जीवन के, मसीह के जीवन को हमें कैसे शुरू करना है? विश्वास से। हमारा जीवन विश्वास से विश्वास की ओर है। लेकिन आजकल मसीह का जीवन कैसा होता है? संदेह से विश्वास की ओर। संदेह कहां आ गया मेरे पास? वो तो यीशु मसीह के आने से चला गया था। अगर आज भी आप संदेह करते हैं, इसका मतलब आप यीशु मसीह में पूरी तरीके से नहीं है। <coughs> हालेलुया। पढ़िए बेटा ग्यारह का चौबीस।
इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि जो कुछ तुम प्रार्थना करके मांगो तो प्रतीति कर लो कि तुम्हें मिल गया और तुम्हारे लिए हो जाएगा।
इसलिए मैं तुमसे कहता हूं, कौन कह रहा है?
यीशु,
हेलो, मुझसे बात करिए, कौन कह रहा है?
यीशु मसीह।
यीशु मसीह के मुख से निकली हुई वाणी है। यीशु मसीह अपने मुख से बोल रहे हैं। इसलिए मैं तुमसे कहता हूं, यीशु मसीह कह रहे हैं, सर्वशक्तिमान परमेश्वर कह रहा है, उस परमेश्वर का पुत्र जो मनुष्य बनकर धरती पर आया था वो कह रहा है, जिसके पास स्वर्ग और धरती का अधिकार है वो कह रहा है, जिसने मौत को हरा दिया, जिसने शैतान को क्रूस पर खुल्लम खुल्ला तमाशा बनाया, वो कह रहा है कि जो कुछ तुम प्रार्थना करके मांगो, जो कुछ।
यस।
जो कुछ, कुछ लिमिट नहीं है, कुछ सर्टेन पॉइंट्स नहीं है कि आप इन्हीं चीजों को मांग सकते हैं, मेरी जिंदगी से मांग सकते हैं, नहीं, जो कुछ, जो कुछ तुम पर प्रार्थना करके मांगो तो प्रतीति करो। क्या करो? हेलो, क्या करो? कब करेंगे प्रतीति आप? जब आपके अंदर विश्वास होगा। प्रतीति का मतलब समझते हैं आप? समझ लो, महसूस करो, मान लो। जब आप प्रार्थना करके मांगो तो मान लो कि आपको मिल चुका है, यस, और वो आपको मिल जाएगा। Praise the Lord, hallelujah. कुछ भी आपका धंधा अच्छा नहीं चल रहा है, प्रार्थना करिए, पिता परमेश्वर दयालु पिता दया करिए पिता परमेश्वर मेरा धंधा अच्छा चले और कोई नेगेटिविटी जो है वो ना हो, जो भी भाई बहन आए आशीष पाए, धन्यवाद पिता परमेश्वर। खत्म हो गया, हो गया। अब कल नहीं चल रहा, कल ग्राहक नहीं आए, परसों ग्राहक नहीं आए, कोई संदेह आएगा, आना ही है। आपने प्रार्थना कैसे की? आपने किससे मांगा? क्या आप उसे सर्वशक्तिमान मानते हैं? क्या आप उसे, आप मानते हैं कि वो देने में सक्षम है? क्या आप मानते हैं कि वो असंभव को संभव कर सकता है? क्या आप मानते हैं कि उसके लिए कुछ भी असंभव नहीं? तो फिर संदेह कैसा? अगर संदेह आ रहा है तो आपका रिश्ता कमजोर है, आपका रिश्ता कमजोर है। आप जानते हैं कि नहीं नहीं यार, मैं पूरी तरीके से, पूरी तरीके से प्रभु में नहीं हूं यार, नहीं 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 यार, मैं प्रॉपर प्रार्थना नहीं करता हूं, <laughs> मैं वचन पे नहीं चलता हूं। नहीं, आपको अंदर से पता है। कभी-कभी एक बच्चा जब गलती करता है ना तो वो जानता है कि नहीं यार आज मार पड़ने वाली है। होता कि नहीं होता है? क्योंकि उसे खुद पता है मैंने गलती की है। दोस्त कहते हैं यार माँ बाप हैं, अरे पापा म-, म-, अगर माफ कर देंगे, मम्मी है, अगर पता लग गया ये गलती मुझे नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि उसको पता है मैंने गलती की है। इसी तरीके से मसीहों को पता होता विश्वासियों कहां गलती की है। वो जो गलती की है ना आपने, वो जो आपने प्रार्थना नहीं की, वो जो आपका समर्पण कम है, वो जो आपका विश्वास कम है, वो जो आप पूरी तरीके से वचन पे नहीं चल रहे हैं, वो बात आपको अंदर ही अंदर बताएगा कि नहीं भैया तूने प्रार्थना तो की है। वो बात आपके अंदर संदेह लेकर आएगा।
इसलिए आपको लगा कि पता नहीं पास्टर से भी प्रार्थना करा लेता हूं, बहन पूजा आप भी कर लिए मेरे लिए प्रार्थना, मेरा धंधा नहीं चल रहा है। अरे आपने नहीं की? मैंने तो की, लेकिन आप भी करिए ना। क्यों? क्योंकि आपको लग रहा है कि नहीं यार मैं कहीं ना कहीं कमजोर हूं, ये बहन करेगी तो शायद प्रभु सुन ले, ये अच्छा है यार, अच्छी है, अच्छ-, अच्छी लड़की है, अच्छा गाती है। तो आपकी प्रार्थना क्यों नहीं सुन रहा है? हम क्यों नहीं अपने आप को मजबूत कर रहे हैं? क्योंकि हम सोच रहे हैं कि हमारा धंधा झूठ के बिना नहीं चल सकता। हम सोच रहे हैं कि एरा थोड़ा थोड़ा सा इधर उधर हमको करना पड़ता है भैया। हमारी सोच ही है। यीशु में आने से पहले हमने पूरी तरीके से उसके वचन को, उसके नियम को पूरी तरीके से अपनाया नहीं है। हाँ आ रहे हैं, यीशु चमत्कार करता, यीशु मसीह है। हेलो, आप समझ रहे हैं? तो परमेश्वर आपके प्रार्थनाओं को पूरा कर रहा है, परमेश्वर नहीं रोक रहा है। कौन रोक रहा है? आप रोक रहे हैं, क्योंकि आपने प्रतीति नहीं की। क्या लिखा हुआ है कि मांग, प्रार्थना करके मांगो और प्रतीति करो कि तुम्हें मिल गया है। हम प्रतीति नहीं करते हैं कि हमें मिल गया है। आपने प्रार्थना की और पत्नी ने बोला प्रार्थना कर ली, चलो अच्छा हो जाएगा। नहीं नहीं, पहले होने तो दे, पहले होने दे, उसके बाद हम गवाही देंगे। पहले होने तो दे, पहले आने तो दे। पैसे के लिए प्रार्थना की है, कर्जों का जो कर्ज है निकलने तो दे, क्योंकि आपको विश्वास ही नहीं है। Praise the Lord. आपको विश्वास नहीं है। क्यों विश्वास नहीं है? क्योंकि आपका रिश्ता मजबूत नहीं है, क्योंकि आपने प्रतीति नहीं की, आपने मान नहीं लिया, प्रार्थना की, आपने माना नहीं कि आपको मिल चुका है। आप राह देख रहे हैं। कई भाई बहन मुझे फोन करते हैं और ऐसी प्रार्थना कराते हैं, परमेश्वर, मैं बोलता हूं भाई आइए चर्च, पास्टर हम आएंगे चर्च में, अगर ये काम हो जाएगा तो हम आएंगे, अगर ये मुझे, अगर प्रभु मुझे चंगाई देगा तो मैं उनको भी लेकर आऊंगी। हम शर्त रखते हैं, हम परमेश्वर के सामने शर्त रखते हैं। नहीं, उसने कोई शर्त रखी? उसने कहा कि भाई मैं, मैं, मैं मरने जा रहा हूं, तुम लोग विश्वास करोगे? वो मर गया। उसने कोई शर्त रखी? कोई शर्त नहीं रखी। वो जो चोर था, जो दाहिनी ओर वाला था, जो मर रहा था, उसने क्या कहा? यीशु जब तू अपने राज्य में आना तो मुझे याद करना। उसने कोई शर्त रखी? ऐ चोर, मैं तुझे राज्य में लाऊंगा फिर पाप करेगा? कोई शर्त रखी? क्या कहा यीशु मसीह ने? आज शाम को तू मेरे साथ स्वर्गलोक में होगा।
Praise the Lord. उसको शर्त की जरूरत नहीं है, उसको आपके इच्छा की जरूरत है। आप मेरे भाई बहन इच्छा से, विश्वास के संग मांगिए। मैं अपने यीशु के सामने मांग रहा हूं, मैं उस सर्वशक्ति सर्वशक्तिमान परमेश्वर से मांग रहा हूं। Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. आपका संदेह क्यों है? क्योंकि आपका रिश्ता नहीं है, क्योंकि आप खरे चाल के नहीं है। 119 भजन संहिता 119 का 1 और 2, भजन संहिता 119 का 1 और 2 निकाली जल्दी से। परमेश्वर किसको पसंद करता है? परमेश्वर उसको पसंद नहीं करता है। आप दशांश दे रहे हैं, पैसा दे रहे हैं, डुगडुगी बजवा रहे हैं, परमेश्वर उसको पसंद करता है जो चाल का खरा है, जिसकी चाल सही है। क्या लिखा हुआ है? क्या ही धन्य है वे जो चाल के खरे हैं और यहोवा की व्यवस्था पर चलते हैं, किसी और चीज पे नहीं चलते हैं, उनके मार्ग सिर्फ परमेश्वर की ओर चलते हैं। धन्य है वो। Bible क्या कहती है? धन्य है वो व्यक्ति जो व्यवस्था की चाल पर, जो परमेश्वर की व्यवस्था को समझता है। इसी का दूसरा वचन क्या कहता है बेटा?
क्या ही धन्य है वे जो उसकी चितौनियों को मानते हैं
हाँ, दूसरा
और पूर्ण मन से उसके पास आते हैं।
दूसरा दोबारा पढ़ो बेटा।
क्या ही धन्य है वे जो उसकी चितौनियों को मानते हैं और पूर्ण मन से उसके पास आते हैं।
हाँ, क्या, प्रेज द लॉर्ड। क्या ही धन्य है वे जो उसकी चुनौतियों को, चेतावनियों को मानते हैं। किसको मानते हैं? चेतावनियों को। अगर परमेश्वर कहता है कि अगर तू मेरे वचन पर नहीं चलेगा तो आशीष नहीं पाएगा, मेरे पीछे चलना तो तुझे, तुझे अपना क्रूस उठाना पड़ेगा। हेलो, प्रेज द लॉर्ड। धन्य है वे जो परमेश्वर की चेतावनियों को मानते हैं और क्या लिखा हुआ है कि पूर्ण मन से उसके पास आते हैं, अधूरे मन से नहीं।
पूरे मन से, पूरे मन से हम प्रभु के पास आते हैं, पूरे मन से हम कलीसिया आते हैं, पूरे मन से हम परमेश्वर के वचन को सुनते हैं, पूरे मन से हम उसके वचनों को अपने मन में रखते हैं और उसको ग्रहण करके उस पर चलने की कोशिश करते हैं, पूरे मन से। चाहे आप अपने धंधे में हो, चाहे आप बिजनेस में हो, चाहे अपनी नौकरी में हो, पूरे मन से हम अपने जीवन में परमेश्वर के वचन को लाते हैं। वो कौन है? धन्य है। और जब वो मांगते हैं, जब वो मांगते हैं तो वो प्रतीति करते हैं। क्या करते हैं? प्रतीति करते हैं कि हमें मिल गया है। Praise the Lord. Hallelujah. हमने जो मांगा है वो हमें मिल गया है। हालेलुया। मैं सच कह रहा हूं, परमेश्वर आपसे बहुत प्यार करता है और परमेश्वर आपकी हर इच्छा को पूरा करना चाहता है। आपको पता है, परमेश्वर चाहता है कि आपके द्वारा लोग उसे देखें। आप चाहे इस बात को नहीं जानते, हम तो अपनी इच्छाओं को पूरा करने में लगे रहते हैं, आप उसकी इच्छा को नहीं जानते। वो चाहता है कि मैं अपनी बच्ची के द्वारा इसके सर को दिखूं, इसके मालिक को दिखूं, इसके दोस्त को दिखूं, देवाशीष के द्वारा मैं इनके वर्कर्स को दिखूं। उसकी इच्छा है। प्रेज़ द लॉर्ड, उसकी इच्छा है। आप नहीं जानते, इसलिए तो वो काम करता है और वो ऐसा काम करता है। आपको मैंने पिछली बार बताया था, अभी दोबारा बताता हूं। अधूरी गवाही बताई थी, आज मैं आपको पूरी गवाही बताता हूं मेरे संग क्या हुआ और अभी भी हो रहा है। आप सबको पता है मैं हॉस्पिटल में था, नमोनिया हुआ। मैंने थोड़ा लेट कर दिया हॉस्पिटल जाने में, डॉक्टर के पास जाने में, और वो बढ़ गया। सिटी स्कैन में आया कि नमोनिया सीरियस है और सीवियर है। डॉक्टर्स ने कहा नहीं, आपको एडमिट होना पड़ेगा। अब मैं एक पास्टर हूं, हॉस्पिटल में एडमिट होने का मतलब है पैसों का होना, जाहिर सी बात है। अब एक पास्टर हूं मैं, कोई कमाई तो करता हूं ना, मेरा कोई धंधा तो है नहीं।
मेरे पास, हम तो विश्वास पे चलते हैं। एक पास्टर हमेशा विश्वास पे चलता है, कम से कम मैं तो चलता हूं, मेरी जिंदगी विश्वास पे है और यही मैं अपने बेटे को सिखाता हूं। तो हॉस्पिटल गए हैं और हॉस्पिटल में डॉक्टर ने कहा इमीडिएट आपको एडमिट करना पड़ेगा। उन्होंने कोरोना का भी टेस्ट लिया जो कि वहां पर आया, पॉजिटिव आया। एक रूम दिया मुझे, स्पेशल रूम दिया, वहां एडमिट कर दिया। और एडमिट करने से पहले उसने बताया कि साहब आपका पचास हजार रुपये आपको अभी आपको देना पड़ेगा, डिपॉजिट करना पड़ेगा। कितना? पचास हजार रुपया और पंद्रह हजार रुपये रोज। पचास हजार रुपये अभी और पंद्रह हजार रुपये रोज। तो हल्का सा एक मेरे जब बेटे ने मुझे बताया तो पचास हजार आपको अभी देना पड़ेगा और पंद्रह हजार आपको डेली खर्चा है। थोड़ा सा मैं मेरे बच्चे को जब बच्चे ने बताया, थोड़ा सा मुझे लगा कि पचास हजार मुझे देना पड़ेगा। तो मैंने अपना कार्ड दिया, क्रेडिट कार्ड है मेरे पास, मैंने कहा इसमें से पंद्रह हजार रुपये आप दे दो बेटा। तो वो गया और उसने कहा मैं अभी पंद्रह हजार देता हूँ, बाकी आपको मिल जाएगा। मेरा बेटा थोड़ा सा, मेरा बेटा मेरी पत्नी थोड़ा सा टेंशन में थे कि भाई क्या होगा, लेकिन मैं सच बता रहा हूं, मेरे अंदर एक शांति थी, प्रभु मेरे साथ है और मुझसे प्यार करता, मैं एक धर्मी इंसान हूं। मैं एडमिट हो गया। सुबह जब मैं उठा, प्रभु का धन्यवाद दिया, हाथ मुंह धोया, कुल्ला किया और प्रभु का धन्यवाद दिया कि प्रभु धन्यवाद, अच्छी नींद दी और अच्छी तरीके से मैं यहाँ पर आया हूँ, प्रभु आपका बहुत बहुत धन्यवाद। स्तुति का एक गीत गाया और मैंने फ़ोन देखा कि ऐसी फ़ोन देखते हैं ना, फ़ोन देखा तो उसमें एसएमएस में मेरे अकाउंट का डिटेल आई हुई थी और उसमें अकाउंट में था कि किसी ने लाख रुपया मेरे अकाउंट में डाल दिया है। लाख रुपया, आप समझते हैं आज के आज के पीरियड में आप किसी से सौ रुपये नहीं ले सकते, अपना पैसा आपको नहीं मिलेगा। ऐसे कोविड के लाख रुपया एक भाई ने मेरे अकाउंट में डाला और साथ में मैसेज भी दिया कि ब्रदर आप प्लीज चिंता मत करिएगा, आप सिर्फ अपना इलाज कराइए। आप सोचिए, मेरी आंखों में आंसू आ गए और मैं उस पिता परमेश्वर को धन्यवाद देने लगा कि तू महान है पिता, हालेलुया, इतना महान है, धन्यवाद। उसने मेरे संग कई चमत्कार किए। खैर मेरी पत्नी जो घर पे थी वो भी बीमार थी, उसको भी लगा था, मुझे पता नहीं था कि उसको इतना सीवियर है, लेकिन डॉक्टर्स ने कहा कि उसको भी सीटी स्कैन करना पड़ेगा। मैंने सीटी स्कैन कराया तो उसका मुझसे ज़्यादा निकला। तो डॉक्टर ने कहा कि आपकी पत्नी को भी एडमिट करना पड़ेगा। मैंने डॉक्टर से कहा कि मैंने डॉक्टर साहब कुछ ऐसा करिए कि वो घर में ही आप हमें कुछ इलाज बताइए, कुछ इंजेक्शंस दीजिए, मैं लगवा लूँगा, घर पे ही इलाज हो जाए, कुछ ऐसा करिए। कहते नहीं नहीं, एडमिट करना ही पड़ेगा, आप कहीं भी कराइए। अब हमारे दो तीन दोस्त हैं, बहनें हैं, उन्होंने कहा कि अरे पास्टर ऐसा करते हैं कि बहन को हम जनरल वार्ड में एडमिट करते हैं, क्योंकि तब तक मैंने देखा था मेरा जो बिल था वो नब्बे हज़ार तक आ चुका था। तीन चार दिन के बाद नब्बे हज़ार तक मेरा बिल आ चुका था। तो उन्होंने राय दी कि भाई हम इनको जनरल वार्ड में करते हैं ताकि पैसा कम हो जाएगा। मैंने कहा नहीं ब्रदर, वो मेरी पत्नी है, मैं अगर अकेले फर्स्ट क्लास के रूम में हूँ तो मेरी पत्नी भी इसी रूम में आएगी। मैं अपनी पत्नी को नहीं, बाकी करने वाला परमेश्वर है, देखेंगे। मैं अपनी पत्नी को, मैं खुद इसमें इलाज कराऊं और अपनी पत्नी को जनरल वार्ड में कर दूं, जाकि लोग वहाँ बैठे होंगे, किसके पास कोरोना है किसका नहीं है, पता चले मैं सुबह शाम तक टेंशन में हूँ कि वो कैसे रहेगी वहाँ पर। तो मैंने कहा नहीं, उसको भी हम यही रखेंगे। खैर परमेश्वर ने कृपा की, वाइफ को भी मैंने एडमिट कराया। मैं डिस्चार्ज हुआ और वाइफ को हॉस्पिटल में एडमिट कराया। तीन दिन, तीन दिन तक उसको ऑक्सीजन लगता रहा उसके अंदर, क्योंकि काफ़ी अंदर उसके अंदर था, चेस्ट में काफ़ी था, तो ऑक्सीजन से वो निकालते रहे। Praise the Lord. और परमेश्वर अद्भुत आशीष मुझे देता रहा। मैंने किसी से कुछ पैसा नहीं मांगा। Praise the Lord. लेकिन लोगों के मनों को परमेश्वर बदलता रहा, बोझ डालता रहा, बोझ डालता रहा। जब वाइफ के डिस्चार्ज का समय आया, आप विश्वास करिए, मानिए कि हमारा बिल हो गया था एक लाख सत्तर हजार। दोनों पति पत्नियों का बिल कितना हो गया था? एक लाख सत्तर हजार। ऊपरी खर्चा जैसे अभी चल रहा है वो अलग है, लेकिन वहां के बिल की बात बता रहा हूं कि हॉस्पिटल का जो बिल था कितना? एक लाख सत्तर हजार। और मैंने अपने अकाउंट में देखा कि मेरे पास कितनी ब्लेसिंग्स आई थी, एक लाख सत्तर हजार, न कम ना ज्यादा। आप सोचिए कि मेरे पिता को पहले से पता था कि कितना बिल आने वाला है। Praise the Lord.
मेरा बिल एक लाख सत्तर हजार और मुझे जो लोगों की ब्लेसिंग्स आई कितनी आई? एक लाख सत्तर हजार। अब ये गवाही यही खत्म नहीं हुई है। आप में से बहुत लोग जानते हैं कि मेरी दिल्ली में एक बहन है जो कि तकरीबन सात आठ साल से मुझसे बात नहीं करती है, हमारा रिश्ता नहीं है, और मैं उसके लिए रोज प्रार्थना करता हूं और आप लोग भी प्रार्थना करते होंगे मेरे परिवार के लिए कि वो परिवार भी उद्धार पाए। Praise the Lord. वो दिल्ली में सात आठ साल से मुझसे बात नहीं करती क्योंकि मैं प्रभु यीशु मसीह में हूं। मैं हॉस्पिटल में था और वाइफ भी थी बीमार, तो मेरा बच्चा थोड़ा सा डर सा गया, तो इसने फोन कर दिया मेरी बहन को दिल्ली में कि बुआ पापा हॉस्पिटल में है। तो उसका फोन आना शुरू हो गया कि भाई बेटा चिंता ना कर, सब ठीक हो जाएगा। वो एज ए बुआ दीदी का फोन अमितेश को आना शुरू हो गया, मेरे बेटे को आना शुरू हो गया। और रोज आता था पूछने कि अब पापा कैसे हैं, अब मम्मी कैसी हैं, चिंता ना कर बेटे, दिया कि नहीं दवाई दी। ये रोज उसका फोन आना शुरू हो गया। जो मुझसे बात नहीं करती थी, जिससे मैं तड़पता था प्रभु से कि मेरी बहन मुझसे बात करे, उसका फोन आना शुरू हो गया। हालेलुया। और सात दिन के बाद जब मैं बाहर आया हॉस्पिटल से, तो मेरे बेटे ने बताया कि पापा एक गुड न्यूज़ हूँ। मैं क्या हुआ? कहते बुआ का फोन आता है और आपके बारे में पूछती हैं। अरे मैंने कहा क्या बात है यार, ये तो अचंभित हो गया, चमत्कार हो गया। अब मैं, मैंने, मैंने नहीं समझा उस समय तक ये परमेश्वर की योजना है। देखिए सारी योजना परमेश्वर की है, ये परमेश्वर काम कर रहा है। और उसके बाद आने के बाद फिर मैंने दीदी से बात की, अपनी बहन से बात की, और हमने गिले शिकवे कई थे, मैंने माफ़ी मांगी। मैंने कहा सॉरी भाई दीदी, गलती मुझसे हो सकती है और हुई होगी ज़रूर, तुम बड़ी हो और मैं तुमसे सॉरी बोलता हूँ प्लीज़। और हम लोग ने माफ़ी मांगी और दीदी रोई और हम लोगों के अंदर एक वो सुख आ गया। Praise the Lord. वो जो रिश्ता सात आठ साल से टूटा हुआ था वो मेरी बीमारी ने बांध दिया। Praise the Lord, hallelujah. आप सोच रहे हैं कि परमेश्वर की क्या योजना है? पिछले आठ महीने में जो कि वीडियोस मेरे जाते हैं Youtube के जरिए, तो कम से कम झारखंड से कहां कहां से कम से कम दस बारह परिवारों के मुझे फोन आए जिनको कोरोना था, और जिनको कोरोना था और मैं प्रार्थना करता था और उनको चंगाई मिलती थी यीशु मसीह के नाम से। लेकिन जब मैं बीमार पड़ा और मैं प्रार्थना कर रहा हूं, मुझे चंगाई नहीं मिल रही है, मुझे नहीं मिल रही चंगाई। मैंने कोई बात नहीं, प्रभु है, देने वाले आप हैं। क्यों? क्योंकि परमेश्वर की योजना थी कि मैं हॉस्पिटल जाऊं और वो परिवार जिसका परमेश्वर उद्धार करने वाला है वो परमेश्वर में आए।
इसलिए कभी-कभी आपके जीवन में अगर परमेश्वर काम नहीं करता तो आप मत करिए, दोष मत लगाइए। ये बच्ची मुझसे पूछ रही थी, Bible का वचन है रोमियो आठ का अट्ठाईस कि जो परमेश्वर से प्रेम करते हैं उनके लिए हर हर बात अच्छाई ही उत्पन्न करती है। Praise the Lord. अगर मैं सोचिए, अगर मैं सिर्फ बीमार होता तो ना बेटा मेरा फोन करता, और मैं घर पे होता तो मैं, मेरा बेटा फोन नहीं करता, और अगर फोन भी करता कि पापा बीमार हैं तो ठीक है, घर पे हैं, बीमार हैं। लेकिन जब एक इंसान हॉस्पिटल जाता है तो एक इमोशन आता है कि अरे हॉस्पिटल में क्या हो गया, आप समझ रहे हैं? तो बहन के अंदर वो परमेश्वर ने काम किया, मेरे अंदर प्रेम, मेरे लिए प्रेम जगाया कि मेरा भाई हॉस्पिटल में और मेरी जो भाभी है वो भी हॉस्पिटल में, बच्चा अकेला है। आप सोचिए कैसे परमेश्वर ने काम किया, मुझे चंगाई दी, हॉस्पिटल का बिल भरा, और मेरी बहन जो सात आठ साल से उद-, उदास थी, जो दूर थी, वो मेरे करीब आई। ये है, ये है परमेश्वर का काम मेरे भाई। और भी हम मार्च में जा रहे हैं, उसने बुलाया है। Hallelujah, praise the Lord. जब आपका रिश्ता परमेश्वर से अच्छा होता है मेरे भाई मेरी बहन, असंभव को संभव करता है प्रभु। इन दस बारह दिन में हमारे बच्चों ने हमारा बहुत साथ दिया। देवाशीष, मनी, संतोष, ललिता, पूनम, पूजा, क्योंकि डॉक्टर ने मना किया था आपको खाना वाना कुछ नहीं बनाना है, तो ये बच्चे रोज कभी कोई कभी कोई खाना भिजवाते थे। ये प्रभु की कृपा है। क्यों? क्योंकि परमेश्वर का प्रेम हमारे अंदर है। हालेलुया। क्या है हमारे अंदर? परमेश्वर का प्रेम। जब परमेश्वर का प्रेम आपके अंदर है ना मेरे भाई, आप कुछ मत मांगिए, वो आपको देगा। यूहन्ना पंद्रह निकालिए, यूहन्ना पंद्रह आठ से ग्यारह, यूहन्ना पंद्रह आठ से ग्यारह। Praise the Lord. मैंने ये अपनी गवाही आपको क्यों बताई? ताकि आपका विश्वास बढ़े, आपका विश्वास बढ़े, आप अपना रिश्ता मजबूत करिए परमेश्वर के साथ और कुछ मत करिए। हेलो, बात मत करिए भैया, अपना रिश्ता मजबूत करिए परमेश्वर के संग और कुछ मत करिए। अगर आपका रिश्ता मजबूत है परमेश्वर के संग, अद्भुत आशीषों की बारिश आपके जीवन में होना है।
लेकिन अगर आपको परीक्षा में इससे गुजरना पड़े उसका धन्यवाद दीजिए, क्योंकि Bible कभी नहीं कहती कि आप यीशु मसीह को मानेंगे तो आपको अच्छा ही अच्छा होता रहेगा। परमेश्वर आपको बनाता है। Bible में कहीं नहीं लिखा है कि जब आप यीशु मसीह को पालेंगे तो आपको अच्छा ही अच्छा होगा। परमेश्वर आपके जीवन में दुख क्यों लाता है? क्योंकि वो बताता है मैं हूं। वो आपको बदलना चाहता है, वो आपके अंदर चरित्र, अपना चरित्र पैदा करना चाहता है। हालेलुया। और यही इच्छा उसकी है। देखिए क्या कहता है वो यूहन्ना पंद्रह का आठ से आठ से ग्यारह।
मेरे पिता की महिमा इसी से होती है कि तुम बहुत सा फल लाओ, तभी तुम मेरे चेले ठहरोगे।
हाँ, बहुत सा फल लाओ, इसमें पिता की महिमा है। तो आप सोचिए, जब आप मांगते हैं तो आपकी इच्छा को पूरा क्यों नहीं करेगा वो? आप मांग कर संदेह करते हैं कि पता नहीं मेरी इच्छा पूरी होगी या मेरी प्रार्थना पूरी होगी कि नहीं होगी। गलत है, क्योंकि उसकी, उसकी इसी से महिमा है। मेरे पिता की महिमा इसी से होती है। अगर आप कलीसिया आते हैं और आपको आशीष नहीं मिलती है तो आप क्यों आएंगे? वो कहता है मेरे पिता की, यीशु कहता है मेरे पिता की <clears throat> महिमा इसी से होती है कि तुम फल लाओ। आगे बढ़ो बेटा।
तभी तुम मेरे चेले ठहरोगे।
हाँ
जैसा पिता ने मुझसे प्रेम रखा वैसा ही मैंने तुमसे प्रेम रखा। मेरे प्रेम में बने रहो।
हाँ, आगे। हम्म, आगे।
यदि तुम मेरी आज्ञाओं को मानोगे तो मेरे प्रेम में बने रहोगे, जैसा कि मैंने अपने पिता की आज्ञाओं को माना है और उसके प्रेम में बना रहता हूँ।
हाँ हाँ, हालेलुया। यानी कि कब प्रेम में बने रहेंगे आप? जब उसकी आज्ञाओं पे चलेंगे। आपके अंदर विश्वास कब बना रहेगा? जब आप उसकी आज्ञाओं पे चलेंगे। आपका विश्वास कब मजबूत होगा? जब आप उसकी आज्ञाओं पे चलेंगे। ग्यारहवां पढ़िए।
मैंने ये बातें तुमसे इसलिए कही है कि मेरा आनंद तुम में बना रहे और तुम्हारा आनंद पूरा हो जाए।
हाँ, आमीन। यीशु कहता है कि मैं ये सब तुमसे क्यों कह रहा हूं? ताकि मेरा आनंद तुम में पूरा हो। आप जानते हैं, जब आप मांगते हैं और आप प्रतीति करते हैं कि मुझे मिल गया है, कितना आनंद होगा। आप सोचिए, अगर प्रार्थना के बाद आप प्रतीति करें जैसा वचन कहता है कि आपको मिल गया है, कितना आनंद होगा। प्रेज़ the Lord, मैंने मांगा है और प्रतीति की, मुझे मिल गया है और मिल जाएगा, क्योंकि प्रभु कहता है, वचन कहता है। हेलो, वचन कहता है। यही आनंद तो परमेश्वर आपको देना चाहता है। तुम मांगो मैं तुम्हें दूंगा। देखिए सोलह का पांच, मत्ती सोलह का पांच से ग्यारह पढ़िए।
मत्ती सोलह का पांच,
परंतु
मत्ती सोलह सोलह पांच से ग्यारह। देखिए, अगर आपको पता होगा मत्ती में भी और यूहन्ना में भी अगर आप देखेंगे तो यीशु मसीह ने पांच हजार लोगों को भी रोटी खिलाई थी और चार हजार लोगों को भी रोटी खिलाई थी। हालेलुया। ये कथा सब जानते हैं, ये सब जान, ये दृष्टांत सब सबको पता है कि यीशु मसीह ने पांच हजार आदमियों को, यानी कि उस समय बारह हजार लोग थे जिनको परमेश्वर ने रोटी खिलाई। Hallelujah, praise the Lord.
चेले झील के
एक मिनट बेटा, एक मिनट, प्रेज द लॉर्ड। तो रोटी खिलाकर परमेश्वर ने क्या बताया? कहां से रोटी लाई? एक बार उसके पास क्या थी? पांच रोटी और दो मछलियां, और दूसरी बार क्या था? सात रोटी। Praise the Lord. तो क्या बताया उसने पांच हजार रोटी में? पांच पांच रोटी और दो मछलियां अगर आपके पास थी, कि परमेश्वर आपको रोटी के लिए नहीं तड़पना है, आपको रोटी की चिंता नहीं करनी है। यही वो अपने चेलों से कह रहा है यहां पर। सुनिए, हाँ बेटा,
चेले झील के उस पार पहुंचे, पर वे रोटी लेना भूल गए थे।
हम्म, हाँ।
यीशु ने उनसे कहा, देखो, फरीसियों और सदूकियों के खमीर से सावधान रहना।
हाँ, हाँ,
वे आपस में विचार करने लगे, हम रोटी नहीं लाए इसलिए वह ऐसा कहता है।
हाँ,
ये जानकर यीशु ने उनसे कहा, हे अल्पविश्वासियों, तुम आपस में क्यों विचार करते हो कि हमारे पास रोटी नहीं है?
हाँ, हाँ, एक मिनट। अब यहां पर यीशु मसीह बता रहा है कि फरीसियों के खमीर से, यानी कि उनकी सोच से, उनकी शिक्षा से सावधान रहना। लेकिन यहां पर ये क्या पूछ रहे हैं, ये क्या समझ रहे हैं? रोटी के बारे में। अब यीशु मसीह क्या बताता है कि हे अल्प विश्वासियों, तुम्हारे अंदर कहां का विश्वास है? हम यहां रोज चमत्कार देखते हैं, वचन पढ़ते हैं, वचन को समझते हैं, और उसके बाद भी अविश्वास करते हैं, उसके बाद भी संदेह करते हैं कि हमारी प्रार्थना पूरी होगी कि नहीं होगी। Praise the Lord. क्यों संदेह करना? मैं यीशु मसीह का बच्चा हूं, मैं चुना हुआ हूं और मैं परमेश्वर का सेवक हूं, मैं परमेश्वर का पुत्र हूं। परमेश्वर मेरे जीवन में काम क्यों नहीं करेगा? हालेलुया। क्यों? अगर आपके अंदर संदेह है तो इसका मतलब कहीं ना कहीं हम कमजोर हैं, आप कमजोर हैं। और यहीं यही बात वो यहां पर चेले से कहता है। बोलिए बेटा।
हे अल्पविश्वासियों, तुम आपस में क्यों विचार करते हो कि हमारे पास रोटी नहीं है?
हाँ,
क्या तुम अब तक नहीं समझे? क्या तुम्हें उन पाँच हजार की पांच रोटियां स्मरण नहीं?
हाँ,
और न यही कि तुमने कितनी टोकरियां उठाई थी, और उन चार हजार की सात रोटियां, और न यह कि तुमने कितने टोकरी उठाए थे।
हाँ, हाँ,
तुम क्यों नहीं समझते कि मैंने तुमसे रोटियों के विषय में नहीं कहा, परंतु यह कि तुम फरीसियों और सदूकियों के खमीर से सावधान रहना।
हाँ। फरीसियों और सदूकियों के खमीर से, उनकी गलत शिक्षा से सावधान रहना।
जिस दिन आप अपने अंदर से उस गलत शिक्षा को निकाल देंगे, आपका विश्वास मुकम्मल होगा और आप संदेह नहीं करेंगे। आप संदेह क्यों करते हैं प्रार्थना करने के बाद? क्योंकि आपके अंदर संसार है, आप गलत शिक्षा में जी रहे हैं, आपके पास गलत विश्वास है, आप संसार को लिए चल रहे हैं, आप संसार की गतिविधियों पर, संसार की रीतियों पर ज्यादा विश्वास कर रहे हैं। अगर आप संपूर्णता के साथ Bible के अनुसार चलते हैं मेरे भाई मेरी बहन, तो Bible कहती है कि आपको रोटी के लिए चिंता करने की जरूरत नहीं है कि मेरा धंधा अच्छा नहीं चल रहा है या मेरी बिजनेस अच्छा नहीं चल रहा है या मेरी नौकरी नहीं है तो मुझे रोटी कहां से मिलेगी। नहीं, मेरा स्वर्गीय पिता है। इसका मतलब ये नहीं कि हमें मेहनत नहीं करनी है, हमें मेहनत करनी है, काम करना है, लेकिन वचन के अनुसार। जब हम वचन के अनुसार काम करेंगे तो हमारी प्रार्थनाएं भी परमेश्वर सुनेगा, हमारे अंदर संदेह भी नहीं आएगा और हम आनंदित रहेंगे। जैसा वो कह रहा है, क्या कहता है यीशु? कि मेरा आनंद तुम में पूरा हो। यही तो पिता चाहता है। इसलिए यूहन्ना, यूहन्ना सत्रह बीस से इक्कीस में वो क्या कहता है अपने पिता से, उसकी क्या प्रार्थना है? ध्यान दीजिए, वो आपके लिए क्या प्रार्थना करता है अपने पिता से यीशु। यूहन्ना पंद्रह में देखा आपने, ग्यारहवां वचन कहता है कि मैं चाहता हूं कि मेरा आनंद तुम में पूरा हो। और यहां पर यूहन्ना सत्रह बीस और इक्कीस में क्या कहता है, सोचिए।
मैं केवल इन्हीं के लिए विनती नहीं करता, परंतु उनके लिए भी जो उनके वचन के द्वारा मुझ पर विश्वास करेंगे, कि वे सब एक हो, जैसा तू हे पिता मुझ में है और मैं तुझ में हूँ, वैसे ही वे भी हम में हो, जिससे संसार विश्वास करे कि तू ही ने मुझे भेजा है।
हाँ। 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 हम्म। हाँ। हाँ। अब देखिए वो क्या कहता है, मैं किन के लिए प्रार्थना कर रहा हूं? जिनको तूने मुझे दिया है। जैसा तू है पिता मुझ में है और मैं तुझ में हूं, वैसे ही वे भी हम में हो।
वैसे ही हम हम लोग
कौन वे? कौन? हम लोग। <clears throat> किसकी बात चल रही है? हम लोगों की। तो क्या कह रहा है परमेश्वर? जैसा तू मुझ में है, यीशु क्या कहता है? जैसा तू मुझ में है मैं तुझ में हूं, वैसे ही ये सब लोग भी मुझ में आ जाएं। Praise the Lord. मैं तुझ में हूं वैसे ही वे भी हम में हों, इसलिए कि जगत प्रतीति करे कि तूने ही मुझे भेजा है। यानी कि जब हम प्रभु में होंगे तो जगत कैसे प्रतीति करेगा कि उसने हमें भेजा है, उसने हमें चुना है? जब वो हमारे जीवन में बदलाव देखेगा, जब हमारे जीवन में आशीषें बहती हुई देखेगा, दुनिया देखेगी, हमारा पड़ोसी देखेगा।
समझे कि नहीं? हमारे रिश्तेदार देखेंगे, अरे मसीह में है, कुछ कमाता नहीं है, ये कैसे आशीष पा रहा है? जब आपके जीवन में असंभव संभव होता हुआ दिखाई देगा तो जगत प्रतीति करेगा कि यार ये कौन है। लेकिन अब नहीं कर रहा है क्योंकि आप विश्वास नहीं कर रहे हैं। परमेश्वर चाहता है आपके जीवन में असंभव काम करना। परमेश्वर चाहता है कि आपके जीवन में आनंद लाना, हर पल आप आनंदित हो। बीमार है तो आनंद, विपत्ति है तो आनंद, लॉकडाउन है तो आनंद। क्यों? क्योंकि आपका संबंध परमेश्वर से अच्छा है। आप जो मांगेंगे आपको मिलेगा। आप जानते हैं। Praise the Lord, hallelujah. कोई कुंडा, कोई शैतान अगर मान लीजिए आपके पास आता और आपका यहां के सीएम से अच्छा संबंध है तो आपके पास घमंड होगा, यार एक फोन करूंगा सीएम को पता लग जाएगा। होगा ना ये दिमाग में कि सीएम से मेरा अच्छा संबंध है। आप सोचिए कि उस पिता से जब आपका संबंध अच्छा है, प्रेज द लॉर्ड। आपका किसी ने कर्जा लिया हुआ है, कोई प्रॉब्लम नहीं, आपका संबंध किससे अच्छा है? पिता से। पिता उसके मन को बदलेगा। आपका संबंध अच्छा हो और आप प्रतीति करें कि जो मैं मांग रहा हूं वो मुझे मिलेगा। जिस दिन आप ये सोच लेंगे कि जो मांग रहा हूं वो मुझे मिलेगा, उस दिन अद्भुत अद्भुत परमेश्वर की कृपा को आप अपने जीवन में बहता हुआ देखेंगे, बहता हुआ। कभी-कभी मैं घर में होता हूं और मैं प्रार्थना कर रहा हूं, मान लीजिए मैं प्रार्थना कर रहा हूं और किसी का फोन आया कि वो अभी आने वाला है मुझसे मिलने के लिए, कोई भाई बहन, और मेरी प्रार्थना अभी आधे घंटे की है या 20 मिनट की है। मैं प्रार्थना में प्रार्थना करता हूं कि प्रभु वो आधे घंटे के बाद ही आए भाई, ताकि मैं प्रार्थना कर सकूं। फोन पे उसने कहा मैं 5 मिनट में पहुंच रहा हूं, लेकिन मैंने प्रार्थना की आधे घंटे के बाद। वो आदमी आधे घंटे के बाद ही आता है मेरे घर में। आप नहीं जानते उन शक्तियों को, आप नहीं जानते। आपकी जबान पर वो शक्ति है। परमेश्वर ने आपकी जबान पर वो अधिकार दिया है, आप उसका उपयोग करिए।
और अद्भुत आशीष पाइए। इसलिए मांगते समय विश्वास करिए, संदेह नहीं। आज के बाद जब भी मांगिए विश्वास करिए, संदेह नहीं, और प्रतीति करिए कि मुझे मिल गया है, और Bible कहती है मुझे मिल जाएगा, मेरा काम होगा, मुझे आशीष देंगे, क्योंकि मेरा पिता जीवित है और वो मेरी सुनता है। हालेलुया। मैं विश्वास करता हूं आज का वचन आपने ग्रहण किया, आशीष पाई। बोलिए यीशु मसीह की, यीशु मसीह की। गॉड ब्लेस यू. प्रभु आपको बहुत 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 आशीष दे।